इजराइल और फिलिस्तीन का युद्ध चल ही रहा है, इसी बीच ईरान और पाकिस्तान में तनातनी हो गई है। क्या है ये पूरा मसला, आपको समझाऊंगा। और सोचिए, पाकिस्तान के खिलाफ एक भी दुनिया का मुस्लिम देश खड़ा नहीं हो रहा है। 30 से 40 खाड़ी देश ईरान के साथ है। दरअसल ईरान ने पाकिस्तान पर हमला किया, पाकिस्तान के आंती आतंकी ठिकानों पर। दरअसल कुछ देश हैं इस दुनिया में जो अमेरिका के इशारे पर, इंग्लैंड के इशारे पर, उनके पैसे की चाहत में अपने समाज, अपने मजहब और अपने ही लोगों से और इंसानियत से बगावत करते हैं। और उसी में एक देश पाकिस्तान है जो अमेरिका की सह पर किसी भी कीमत पर जाकर अपने ही देश के लोगों को, अपने ही एशिया के लोगों को दुश्मन मानता है। नमस्कार, मैं shambhu कुमार सिंह और आप देख रहे हैं national dastak. सोचिए, एक तरफ ईरान, यमन और लेबनान जहां इजराइल के खिलाफ सीना तान कर खड़ा है, वही खबर आई कि पाकिस्तान समर्थित कुछ आतंकी संगठनों ने अमेरिका की सह पर, इजराइल के सह पर पैसे लेकर ईरान में विस्फोट किया। ईरान के 100 से ज़्यादा निर्दोष लोगों को मौत के नींद सुला दिया और इसी का बदला ईरान ने लिया और उसने पाकिस्तान पर हमला किया, पाकिस्तान के आतंकी ठिकानों पर हमला किया। और उसके बाद पाकिस्तान धमकी दे रहा था कि मैं हमला करूंगा। किसके शह पर? अमेरिका के शह पर। मैं फिर कह रहा हूं, भारत और पाकिस्तान के बीच युद्ध किसी से छुपा हुआ नहीं है। पाकिस्तान एक दुश्मन देश है, दुश्मन कंट्री है और भारत का हर एक नागरिक, चाहे वो किसी भी धर्म का हो, किसी भी संप्रदाय का हो, किसी भी समाज का हो, वो पाकिस्तान को पाकिस्तान को सबक सिखाने के लिए तैयार रहता है। क्यों? क्योंकि पाकिस्तान प्रॉक्सी वॉर लड़ता है, पाकिस्तान इलीगल तरीके से घुसपैठ करता है, पाकिस्तान इंसानियत का दुश्मन है और पाकिस्तान अपने फायदे के लिए मानवता को खतरे में डालता है। पाकिस्तान आतंकी संगठनों का सरगना है और इसमें उसका मददगार चीन भी है। तो सोचिए किस तरह का कॉम्बिनेशन बन रहा है। इस पर मैं बात करूंगा कि आखिर पाकिस्तान पर ईरान ने ही क्यों हमला किया और खाड़ी देश पाकिस्तान के खिलाफ क्यों हो गए। मैं पहले दिन से बता रहा हूं कि खाड़ी देशों ने कभी भी पाकिस्तान का समर्थन नहीं किया, क्योंकि दुनिया को पता है कि पाकिस्तान एक ऐसा देश है जो आतंकियों को पनाह देता है और भारत के खिलाफ प्रॉक्सी वॉर में शामिल है और इसलिए पूरे के पूरे खाड़ी देश पाकिस्तान के खिलाफ रहते हैं। अभी ईरान और पाकिस्तान के बीच हुए इस तनाव में पूरे का पूरा खाड़ी देश ईरान के साथ है।
तो भक्तों को कैसे समझाया जाए कि जो मुस्लिम कंट्री है, पाकिस्तान को छोड़कर सारे के सारे जो मुस्लिम कंट्री है, जो इस्लाम धर्म को मानते हैं, जो शरीयत पर चलते हैं, चाहे वो अफगानिस्तान क्यों ना हो, इराक क्यों ना हो, कुवैत क्यों ना हो, यमन क्यों ना हो, और फिलिस्तीन हो, यमन हो, तुर्की हो, ये सारे के सारे देश भारत के साथ सबसे करीबी संबंध रखते हैं। और इसलिए भारत सरकार ने को जब चुनना पड़ा फिलिस्तीन और इजराइल में से किसी एक को, तो निसंदेह डंके की चोट पर यूनाइटेड नेशन में वोट करके फिलिस्तीन को चुना। क्यों? क्योंकि भारत का पूरा व्यापार खाड़ी देशों के साथ है, भारत के लोग खाड़ी देशों में काम करते हैं और भारत अपना निर्यात भी करता है और खाड़ी देशों से सबसे बढ़िया संबंध भारत के हैं। लेकिन इस संबंध में सबसे बड़ा बाधक कौन है? वही अमेरिका और इजराइल। तो सोचिए आप, पूरा डेमोग्राफी आपको एशिया का समझना पड़ेगा। और सोचिए अब स्थिति साफ हो गई है कि किसी भी कीमत पर, किसी भी कीमत पर इजराइल जो है वो एशिया में अलग थलग पड़ गया है, बेनकाब हो गया है। और इसीलिए इजराइल ने कोशिश की। दरअसल हो क्या रहा था कि इजराइल पूरे एशिया में अलग थलग पड़ गया था, उसने पाकिस्तान को इसका टूल बनाया। उसकी कोशिश है कि अब मुस्लिम देशों को आपस में लड़ा दिया जाए। शुरुआत में उसने कोशिश की कि ईरान और सऊदी अरबिया को लड़ाया जाए, ईरान या कतर को लड़ाया जाए, लेकिन उसमें वो नाकाम हो गया। तो उसे सबसे आसान प्यादा पाकिस्तान मिला और इजराइल और अमेरिका की सह पर पाकिस्तान के कुछ आतंकी सरगनाओं ने ईरान में बम फोड़ा, जिसकी वजह से 100 से ज़्यादा लोग मारे गए और उसका बदला ईरान ने लिया और रॉकेट दागे सीधे पाकिस्तान के उन जगहों पर जहां आतंकी पलते हैं। ये कॉन्स्पिरेसी किसकी है? ये कॉन्स्पिरेसी है सीधे सीधे इजराइल और अमेरिका की। ये देश, अगर ये घटना का अंजाम इंग्लैंड देता या दुनिया के कोई और देश देता तो मैसेज नहीं जाता। दरअसल यही है फूट डालो और राज करो, मनुवाद की यही नीति है, यहूदियों की यही नीति है। तो ये जो मनुवादी इजराइल है, ये जो मनुवादी अमेरिका है, इसी ने फूट डालो और राज करो के तहत कोशिश की कि पाकिस्तान के आतंकी सरगनाओं से ईरान पर हमला कराया जाए और उसके बाद मुसलमान आपस में बंट जाएंगे। लेकिन सोचिए, एक भी मुस्लिम राष्ट्र पाकिस्तान के साथ खड़ा नहीं है। इसका मतलब है कि पूरा का पूरा मुस्लिम राष्ट्र भारत के साथ सहमति है, भारत के साथ है और वो फिलिस्तीन के साथ है। कोशिश तो बड़ी की गई थी और सोचिए पाकिस्तान ने किस तरह से दुनिया का भरोसा अब खो दिया है और दुनिया को पता चल गया कि वो प्रॉक्सी वॉर करता है। ईरान अमरीकी ठिकानों पर हमला कर रहा है, उसके साथ साथ उसने पाकिस्तान के आतंकी सरगनाओं पर भी हमला किया। इसका मतलब है कि जो खाड़ी देश है वो किसी भी कीमत पर नहीं चाहते हैं कि वो पाकिस्तान की मदद करे। लेकिन भक्तों का क्या है, भारत की मनुवादी मीडिया की वजह से भारत के रिश्ते नेपाल, मालदीव, उसके बाद भूटान, जो हमारे पड़ोसी देश हैं, जो शानदार देश हैं, उनसे हमारे रिश्ते खत्म करने में अगर सबसे बड़ा योगदान है तो वो मनुवादी मीडिया का है, जातिवादी मीडिया का। और ये जातिवादी मीडिया का चलता तो हमारे रिश्ते खाड़ी देशों से भी खत्म हो जाते। सोचिए, वो तो ऐन वक्त पर समय रहते भारत सरकार विदेश मंत्रालय ने सही फैसला किया और फिलिस्तीन के पक्ष में वोट किया और आज हमारे साथ खाड़ी देश कंधे से कंधा मिलाकर खड़ा है। और भारत का व्यापार खाड़ी देशों के साथ है। भारत में सबसे ज़्यादा विदेशी मुद्रा भंडार खाड़ी देशों से आता है, लेकिन भक्तों को कौन समझाए। तो सोचिए, ईरान और पाकिस्तान के बीच यही है कि इजराइल और अमेरिका की सह पर पाकिस्तान को आगे किया गया था ताकि ये युद्ध मुसलमान कंट्रियों के बीच हो जाए और खाड़ी देश बंट जाए, लेकिन खाड़ी देश एकजुट हैं और अभी भी वो इजराइल को मुंह मुंहतोड़ जवाब दे रहे हैं। अपडेट ये है कि यमन के लड़ाकों ने अमेरिकी समुद्री जहाज पर हमला शुरू कर दिया है और लाल सागर से अब एक भी जहाज क्रॉस नहीं कर सकता है। अगर कोई जहाज इजराइल के बंदरगाह से जा रहा है या उस पर आ रहा है तो सीधा सीधा हमला करते हैं, चाहे वो जहाज किसी का हो। वहीं हिजबुल्लाह इतना ज़्यादा मिसाइल दाग रहा है कि लगभग जो सीमावर्ती इलाका है उसके पहले 10 किलोमीटर तक के इजरायलियों भाग गए थे, अब तो अंदर 50 से 100 किलोमीटर तक इजरायली फरार हो रहे हैं। वहीं इजराइल के सैनिक जो हैं गजा पट्टी और वेस्ट बैंक से वापस लौट रहे हैं। और अब तक सोचिए, अपने आप को सुपर पावर कहने वाला इजराइल, आयरन डोम रडार का टेक्नोलॉजी मानने वाला इजराइल, अपने आप को आधुनिक मिसाइल बनाने वाला इजराइल, पेगासस बनाने वाला इजराइल एक भी अपने बंधक को नहीं छुड़ा पाया है। और फिलिस्तीन अपनी शर्तों पर, हमास अपनी शर्तों पर उनकी बंधकों को छोड़ता है। शर्त यह है कि हम एक छोड़ेंगे तो तुमको तीन छोड़ना पड़ेगा। इस तरह की शर्तें हैं और बेनकाब हो चुका है पूरी दुनिया में इजराइल। और सोचिए इजराइल ने कितनी घिनौनी कंस्पिरेसी की है अमेरिका के साथ मिलकर, और इसमें पाकिस्तान शामिल है। और पाकिस्तान के आतंकी सरगनाओं ने ईरान में विस्फोट किया जिससे सौ से ज़्यादा ईरानी मारे गए। उसके बाद ईरान ने कहा था कि सही समय पर सही बदला लिया जाएगा और ये सब हुआ। उसके बाद सोचिए अमेरिका और इजराइल की साजिश है। और सोचिए भारत और पाकिस्तान के बीच जब युद्ध हुआ था तो कौन था भारत के खिलाफ? अमेरिका ही पाकिस्तान के साथ खड़ा था। तो मैं फिर कह रहा हूं, भारत का सबसे बढ़िया और करीबी दोस्त खाड़ी देश हैं, जो पाकिस्तान और हिंदुस्तान में जब उनको भारत और पाकिस्तान में जब उनको चुनना होता है तो वो भारत को चुनते हैं, न कि पाकिस्तान को। और पाकिस्तान पूरी दुनिया में बेनकाब हो चुका। और सोचिए पाकिस्तान ने आखिर देर सवेर प्रॉक्सी तरीके से, छद्म तरीके से इजराइल की मदद पहुंचाने की कोशिश की, लेकिन वो बेनकाब हो चुका है। वहीं ईरान ने अब लगातार अमेरिकी ठिकानों पर भी हमला शुरू कर दिया है। युद्ध खाड़ी देश जो हैं वो भी कमर कस रहे हैं और अब इस तरह से इजराइल जो है वो बेनकाब हो चुका है और अब पूरी तरह से अलग थलग पड़ चुका है। और उसकी कोशिश थी कि मुस्लिम देशों को आपस में लड़ा दिया जाए, ये कोशिश भी अब लगभग नाकाम हो चुका है। तो सोचिए, इजराइल फिलिस्तीन युद्ध में कई मोड़ आ रहे हैं। शुरुआत में जर्मनी, इंग्लैंड ने समर्थन देने की घोषणा की थी इजराइल को, बाद में दुनिया ने जब उन पर थू थू की तो वो मुकर गए। वहीं इंग्लैंड ने तो अपने विदेश गृह मंत्री को भी हटा दिया था। अमेरिका ने भी वादा किया था इजराइल का साथ छोड़ देंगे, लेकिन वो प्रॉक्सी तरीके से उसकी मदद कर रहा था। अब उसकी नस काट दी गई है, अब एक भी पानी का जहाज नहीं आ सकता। वहीं लगातार रूस, चीन और नॉर्थ कोरिया के हथियार से हमास मजबूत हुआ है और वो रॉकेट लॉन्चर से जहाज को भी मार गिरा रहा है। सबसे बड़ा अपडेट है। तो तय ये हो चुका है कि धीरे धीरे ही सही इजराइल ये युद्ध हार रहा है, इजराइल की कमर टूट रही है। और सोचिए एक तानाशाह कैसे किसी देश को बर्बाद कर देता है। जिस तरह से हिटलर ने जर्मनी को बर्बाद कर दिया तानाशाह के नाम पर, राष्ट्रवाद के नाम पर, जब आपको कोई धार्मिक अफीम चटाए, हिटलर क्या कहता था? हमारी नस्लें सबसे उन्नत है, हम सबसे बड़े राष्ट्रवादी हैं। और उसने दुनिया को सेकेंड वर्ल्ड वॉर में धकेल दिया और नतीजा क्या हुआ? जर्मनी बर्बाद हो गया था। वही सोचिए, आपको धर्म के नाम पर, नस्ल के नाम पर, जाति के नाम पर, भाषा के नाम पर, खान पान के नाम पर कोई कहे कि मैं अच्छा हूं और बाकी सब खराब है, तो समझ लीजिए वो मानवता का दुश्मन है। कोई अच्छा खराब नहीं होता है, सब अच्छा होता है। रही राष्ट्रवाद की बात, तो राष्ट्रवाद है अपने देश की सीमा की सुरक्षा हर कीमत पर, लेकिन इंसानियत को समझना पड़ेगा आपको। दुश्मन सेना का जवाब सेना करारे तरीके से देता है। और सोचिए इजराइल ने क्या किया फिलिस्तीन के साथ, निर्दोष फिलिस्तीनियों को मारा। अगर इजराइल मजबूत होता तो वो सीधे सीधे हमास को मारता, हमास को बंधक बनाता, अपने कैदियों को छुड़ाता, लेकिन ऐसा वो कुछ नहीं कर पाया। और अब तक एक भी अपना बंधक वो फिलिस्तीन के हाथों से, हमास के हाथों से नहीं छुड़ा पाए। इसका मतलब है कि इजराइल टाए टाए फिस हो गया है और वो पिछले 75 सालों से मनुवादी मीडिया के दम पर, यहूदी मीडिया के दम पर दुनिया को गुमराह कर रहा था कि आतंक का अड्डा फिलिस्तीन और हमास है। दुनिया को पता चल चुका है कि आतंक का अड्डा इजराइल है और उसको सह देता है अमेरिका। सोचिए पाकिस्तान को भी इसका खामियाजा भुगतना पड़ रहा है। और जिस तरह से उस ईरान और पाकिस्तान के को लड़ाने की कोशिश हुई है, खाड़ी देश भी अब इस बात को समझ चुके हैं, लेकिन इसमें अब कामयाबी नहीं मिले। और देर सबेर खाड़ी देश एकजुट हैं और फिलिस्तीन को आज़ाद करना पड़ेगा। यूनाइटेड नेशन में वोटिंग हो चुकी है और अब एक भी यूरोपियन कंट्री, एक भी अमेरिकन कंट्री पूरी एशिया में तो कोई देश ही नहीं है जो इजराइल के साथ खड़ा हो, एक भी देश नहीं है। पाकिस्तान के साथ मिलकर उसने कॉन्स्पिरेसी की, अब वो भी पाकिस्तान नहीं खड़ा हो पाएगा क्योंकि ईरान ने करारा जवाब दिया। तो सोचिए, ये यहूदियों की पॉलिसी है, ये मनुवादियों की पॉलिसी है, फूट डालो राज करो। जिस तरह से भारत की मनुवादी मीडिया यहाँ फूट डालो राज करती है, जिस तरह से यहाँ के 90-95% लोगों को दरकिनार करती है, उसी तरह से यहूदी मीडिया, जो ये जो इजराइल की मीडिया है, सी एन एन बी बी सी है, ये इस्लामोफोबिया से ग्रसित है और मुसलमानों के खिलाफ कॉन्स्पिरेसी करते हैं। लेकिन अल जजीरा और सोशल मीडिया ने, एक्स ने, यूट्यूब ने, फेसबुक ने पूरी तरह से इनको बेनकाब कर दिया है। युद्ध का अपडेट ये है कि लगातार लाल सागर में पानी में यमन ने मोर्चा संभाल रखा है, हूती ने मोर्चा संभाल रखा है, आकाश में हिजबुल्लाह ने मोर्चा संभाल रखा है और धरती पर गजा पट्टी और वेस्ट बैंक में हमास ने मोर्चा संभाल रखा है। और सोचिए किस तरह से भारत की मनुवादी मीडिया तालिबान को आतंकी लिखती है, जबकि तालिबान अफगानिस्तान का शासक है, वहाँ की सरकार चलाती है और भारत के द्विपक्षीय संबंध है। ये लोग हिजबुल्लाह को भी आतंकी लिखते हैं, जबकि हिजबुल्लाह लेबनान के लड़ाके हैं और भारत के अच्छे संबंध हैं। हूती को भी ये लोग आतंकी लिखते हैं, जबकि यमन के साथ भी भारत के अच्छे ताल्लुकात हैं। तो भारत की जो मनुवादी मीडिया है वो भारत के रिश्ते भी खराब करवाता है। ये है असली राष्ट्रद्रोह। आप लोग अपनी प्रतिक्रिया जरूर दीजिए। इस युद्ध में फिलिस्तीन बहुत आगे बढ़ चुका है, हर फिलिस्तीनी की आंखों में सपना है आज़ादी का, और इजराइल देर सवेर घुटना टेक देगा। एक तानाशाह, उसे पता है जिस दिन युद्ध खत्म हुआ उस दिन उसकी सत्ता चली जाएगी, इसलिए वो अपने ही देश को युद्ध में झोंक चुका है। शुक्रिया।
national dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो national dastak को SCRIBE करने के लिए रेड कलर के SCRIBE बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। national dastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।